बिस्मिल्ला रख्मान रहीम फूर बुरूं के चैनल पे आपी खिदमन में हाजिर है आज मैं बना रही हूँ होल वीड से पीता ब्रेट और इसकी फिलिंग के लिए हमें इन चीजों की ज़रूरत है पीता ब्रेट की फिलिंग के लिए चिकन हाफ केजी लुए इसे भी बरीग बरीग काट लिए है निए खिलिंग के लिए और दिकोरेशन के लिए हमें खीर्या लिया है любим तेमांटर दो अधर बरीग कटे हुए पас एक अदत बरीवरी कटा हुआ हरी मेर्चे और लेसन सिर्का भी आप लोग एड कर सकते हैं यह ऑप्शनल है फ्रेंड्स मैं जो इसमें गंदम यूज़ कर रही हूँ वो रेड वीड से हमने ली है हम लोग घर में यही यूज़ करते हैं इसलिए आटे का कलर आपको थोड़ा सा रेड रेड सा पिंक पिंक सा लगेगा पीता ब्रेड की डोब नाने के लिए सबसे पहले हम पानी में नमक गरम करके पानी में बॉयल करेंगे हलका सा और उसमें नमक डालेंगे तो सबसे पहले हम डोब नाने का काम शुरू करते हैं चार कप जो है मैंने आटा लिया था अब इसे दो कप पानी में हम लोग हाफ टेबल स्पून नमक करके इसे थोड़ा सा पकाएंगे थोड़ा पानी को जब हो जाएगा पानी में नमक अब हम इस पानी को दो कप पानी को थोड़ा थोड़ा करके इस आटे में डालके इसकी डोब बनाएंगे यह हम थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसे चमज से गूनते जाएंगे पहले चमज से गूनते जाएंगे इसे आप इस वीड से पीता प्रैट बिणाएंगे तो आपको बहुत अच्छा लेगेगा अब हम इसमें 2 टेबल स्पून ओलिव ओल कर दा मिक्स कर लेंगे और इसे और अब इसे हम थोरा सा दही भी शामिल कर लेंगे तकरीबर 2 टेबल स्पून है ये दही एक भी जो है न अब हम इसे हाथ प्रैय। आपने फीता बंड़ा मैड़े से खाएवागा आप डूंठी वीड फ्लोर्ट से बना कर देखे आपको बहुत अच्छा लगेगा अब इसे पांस से दस मिन्न्ट भाम इसे हाथ से प्रैय। इसे प्रैय। यह हमारा हमारी दो जो है वो तियार हो गई है अब हम इसे डखन वाले किसी चीज में कवर करके राख देंगे 10-15 मिंट के लिए रूम तंप्रेचर पर दूसरी साइड पर हम इसकी फिलिंग के लिए जो मिटीरियल है वो तियार कर लेते हैं एक रहाई में हमने थोड़ा ओईली है इसमें चिकन डाला है चिकन का जो हमने पीस छोटे-छोटे कर दिये थे मैंने इसे तोड़ा चॉप कर लिया था अब देखें इस चिकन का जो कलर है वो पिंग से वाइट होना शुरू हो गया है यह तक्रीमन सारा वाइट हो गया इस चिकन का कलर हम इसे थोड़ा सा भून लेंगे मैं इसे 10-15 मिंट के लिए कवर करके भी रख दिया था यह चिकन जो है अपने पानी में गलेगा आप इसमें ज्यादा पानी ना डाले अब हम इसमें बाकी जो वेजटेबल्स हैं वो एड़ कर लेंगे सबसे पहले मैंने इसमें लेसन मिक्स की है फिर हम इसमें टमाटर एड़ कर लेंगे और इसमें अची तरह मिक्स कर लेंगे जहे जैसे आप सबस गयां डालते हैं साथ साथ ही आप इसमें मिक्स करते जाए अब इसमें प्यास भी शामिल कर लेंगे बरीक बरीक कटा हुआ अब इसमें शिमलमेंट एड करेंगे बंगो भी भी एड कर लेंगे और इसे अची तरह मिक्स कर लेंगे इसमें अब मसाले बर आड कर लेते हैं मैंने इसमें कुटिवी लाल मिर्च 1 टी स्पून नमक 1 टी स्पून और काली मिर्च 1 टी स्पून दीए इसमें हरी मिर्चे भी आड कर लेंगे एंड पे और इसे अची तरह mix कर लेंगे, हम इस सबजियों को ढखके नहीं रखेंगे, क्योंकि सबजी अपनी पानी जो है जब छोड़ती है तो फिर फ्रेश नहीं लगती उनका टेस्ट भी तोहरा चेंज हो जाता है अब ये दूसरी तरफ जो हमने जो पीता बैट का जो दो थी वो हमने रूम टमपरेचर पर इसको एक ढगन वाल में रख दिया था ये इस फॉर्म में आ गया है हमने इसमें दही आट किया था तो ये इस फेरा यूज नहीं की थी अब थोरह से सुका आट हमने पर डाल के इसको एसे लंबाई की शकल में इसको पर्स कर लेने हैं और इसके ऐसे चोटे चोटे पेडे बना लेने हैं ये अहाफ आट जो मैं उस तरफ रख लिया था और ये बाकी इस तरफ रख लिया था अब पेडों को भी मैंने हलका सा धक्य रख लिया था 10 मिंट के लिए अब हम इसे इसकी ब्रैट्स बना लेंगे एक पैन में हमने इसे डाल लिया आप तवे का भी इस्तमाल कर सकते हैं अब यह देखे व्यूवर्स आइसा आइसा पूल रही है रोटी अब इसमें हम चिकन की फिलिंग करके इसके रोल्स बना लेंगे हमारे यह रोल्स आप लंच में बचों को दे सकती हैं आप आफिस में अपने हस्पन्स को दे सकती हैं और अफ़तारी तैम भी आप यह रोल्स माल करेंगी तो आपको बहुत पसान दाएंगे अमीद है आपको मेरी यह रैस्पी बहुत अच्छी लगेगी